हाई एवरिवन केसे हूँ आप सभी लोग आयोप आप लोग अच्छे होंगे मैं हूँ राहुल जे इस्वाल हैं स्वागत करता हूँ आप सभी के एक बर फिर हमारे यूटूब चैनल जे आर टुटोरियल्स में आपके साम दें मोस्ट इंपॉर्टन माथेमेटिक्स का लेक्चर वीडियो लेकर आ चुका हूँ दोस्तों जिसमें आज के दिर हम लोग पढ़ने वाले हमारे नाइन स्टैंडर के लिए मैथेमेटिक सब्जेक जो पार्ट वन होता है दोस्तों जिसको हम लोग क्या बोलते है एलजेब्रा पार्ट वन यानि एलजेब्रा सब्जेक का चैप्टर नमर टू के हमने शुरुआत की थी जिसका नाम था रियल नमबर्स तो आज हम लेक्चर नमर फोर लेकर आ गए हैं इस पर्टिकुलर चाप्टर का तो दोस्तों बहुत ही छोटा सा लेक्चर होगा आज क क्योंकि इसमें हम लोग कुछ चिरॉटिकल चीज जो है उसके बारे में बात करने वाले हैं तो बेसिकली आपको याद होगा कि इसके पहले लेक्चर तक हमने बहुत सारे चीज कंप्लीड कर दिये और इसके जो प्रैक्टिस से वो भी हमने कंप्लीड करा है और आपको दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ चिरॉटिकल चीज जिसमें हम लोग पढ़ेंगे इर्रैशनल नंबर एग्जैकली होता क्या है और इर्रैशनल नंबर के कुछ एग्जांपल से यहाँ पे मैं कराऊंगा कि कि किस प्रकार हम लोग बोल सकते है कि यार यह जो नंबर है वो एक रैशनल नंबर है और यह जो नंबर है वो एक इर्रैशनल नंबर है यानि कि अगर आपके सामने कोई दो नंबर रख देता है अगर दो नंबर यहाँ पे मैं लिख दूँगा एक नंबर यहाँ पे मैं लिख दूँगा और आपको मैं तो प्लीज जाके चेक आउट कर लो हमारे प्लेलिस्ट को वीडियो सेक्शन भी आप कंटिन्यूसली चेक करते हो यहाँ पे आपको बहुत सारी चीजे मिल जाएगी ठीक है चले शिरुवात करते हैं आज की इस वीडियो की जो की हमारा लेक्चर नंबर फोर है ठीक है तो सब अगर मैं बात करू कि कोई भी ऐसा नंबर जिसको हम लोग P by Q के फॉर्म में नहीं रख सकते यानि की इर्रैशनल नंबर ऐसा नंबर होता है जिसको हम लोग P upon Q के फॉर्म में नहीं रख सकते ऐसे टाइप के नंबर को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों इर्रैशनल नंबर हमने पढ़ा था, तो rational number मतलब क्या था, कि P upon Q के form में होना चाहिए, यानि कि fraction के form में होना चाहिए, ठीक है, और इसमें condition ये था कि Q not equal to 0 होना चाहिए, क्या होना चाहिए, Q not equal to 0, अब यहाँ पर आप देखोगे, तो जैसे मैंने बोला, कि irrational number मतलब क्या होता है, it will not be in P upon Q form, यानि कि P by Q form में नहीं होना चाहिए, इसका मतलब यह होता है, कि नाम से ही पता चल जाएगा, देखो, irrational है irrational में आप यह चीज़ अगर देखोगे, RATIO ratio, यह चीज़ दिख रहा है, आपको ratio लिखा हुआ है यानि कि ratio नहीं बन सकता यानि कि यह जो भी number होते है उसको हम लोग ratio में नहीं लिख सकते, we cannot write in ratio, ratio के form में नहीं लिख सकते, अब ratio का मतलब यह होता है आप जानते हो, जैसे कि कोई भी दो number है उपर नीचे P, ratio, Q, तो ऐसा कोई भी जो number रहेगा, उसको में यह ratio के form में नहीं लिख सकता, या फिर डिरेकली P upon Q के form में नहीं लिख सकता तो ऐसे number को हम लोग क्या बोलते है irrational number बोलते हैं, clear है समझ में आ गया, अब इसको identify करनेगा, इसको पहचाननेगा एक तरीका होता है, सबसे पहले मैं आपको कुछ rational number बताऊंगा, जो कि already हमने पढ़ा है लेकिन कुछ और examples बताऊंगा, rational numbers का फिर irrational number से उसको compare करके दिखाऊंगा कि कैसे आप identify कर सकते हो एक rational number को और एक irrational number को ठीक है, तो उमीद करता हो जो basic definition था कि rational number मतलब क्या होता है ऐसा number जो fraction form में होता है P upon Q के form में होता है और Q हमेशा 0 से बड़ा होता है, not equal to 0 होना चीए और irrational number मतलब P upon Q के form में नहीं हो सकता, यानि उसका हम ratio नहीं निकाल सकते, P upon Q के form में नहीं रख सकते, इसलिए इसका नाम क्या है irrational number है, बहुत simple था इसको पहचानना, ठीक है, बहुत simple था, इसका definition, अब यहाँ पे मैं कुछ चीजे बताऊंगा, आपको थोड़ा सा ध्यान से देखो, ठीक है, एक दो column बना देता हूं, एक बना लेता हूं, ration, यहाँ पे मैं बात करता हूं, rational number के बारे में, ठीक है, rational number का एक समझने की कोशिश करो, एक rational number, एक की rational number, जैसे मैंने बोला, कि rational number मतलब क्या होता है, p upon q की form में होता है, ठीक है, और यह क्या होता है, it is not in p upon q form, p upon q form में नहीं हो सकता, एक सबसे important चीज बताऊं, कि rational number, ऐसा number होता है, rational number, एक ऐसा number होता है, जिसमें जो numbers होते है, वो क्या हो होते repeat होते हैं पहले मैं डेफिट क्या बोलगा कि नंबर्स यहांपर क्या होते हैं यहां नंबर का बताता हूं तो आपको ज्यादा समझ में आएगा अब ध्यान से देखो यहां पे जैसे मैंने बोला कि नंबर रिपिडिट से तो एक एक एक्जामपल लेता हूं जैसे कि है 0.35 0.35 भार 0.35 भार एक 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 नंबर दिख रहा है अब यह एक कैसे rational नंबर हुआ यह अब इसको मैंài 0.35 को मुझे लिखना है अपॉन के फोर्म में यानि fraction के फोर्म में तो मैं इसको लिख सकता हूं एक्चुल में इसका मतलब क्या होगा दोस्तो 0.35353535 डश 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 कभी खत्ब होगा क्या है नहीं non-terminating हमने पड़ा है इसके पहले non-terminating और obviously हमको पता है कि जब किसी भी number के उपर बार लिखा होता है यानि कि वो चीज बार बार repeat हो रहा है ठीक है, 0.35 है, पॉइंट के बाद जो भी नंबर होता है, उसको लिख देने का 35, और नीचे आप देखो, क्या लिख सकते हो, दो नंबर है न, तो दो नंबर यानि कि हो जाएगा 99, ठीक है न, ये एक ट्रिक होता है, मैं आपको कभी और, जो हमारा मैच्ट्रिक्स का वीडिय किया, मैंने आपको ये सिखाना है आज, कि rational number और rational number को कैसे आप classify कर सकते हो, कैसे पहचान सकते हो, बस इतना आज की दोन में, आज की इस lecture में ध्यान दे दो, बाकी जो है, ट्रिक वाला, ये जो ट्रिक मैंने किया, वो मैं अलग से बना दूँगा, कोई tension मतले है, ठीक है, मै मैंने बोला, starting में, कि ये कौन से form में रहेगा, P upon Q के form में रहेगा, तो आ रहा है था, P upon Q के form में, 35 upon 99, यानि कि अगर मुझे कोई पुछेगा, कि ये 0.35 जो मैंने number लिया, 0.35 बार, ये क्या है, एक rational number है, कि ये irrational number है, आप सिधा सिधा बोल दोगे, कि सर, ये एक rational number है, क्य जोस्तों, कि वो 0.35 बार जो है, इसमें जो number है, वो repeat कर रहा है, खुद को, 35, 35, 35, 35, 35, 35, 35, 35, 35, ये repeat हो रहा है, कहीं पे भी कोई भी numbers के अंदर, point के बाद, अगर numbers repeat हो रहे हैं, तो वो rational number है, P upon Q के form में है, तो भी वो rational number है, यानि कि ये हमारा जो number है, 0.35, ये क्या है, ए इसकी को compare करता हो, irrational number के साथ, चलो मैं एक example लेता हूँ, irrational number का, समझ लो मैंने एक ले लिया, root 2, root 2 आप जानते ही हो, this is the irrational number, ठीक है, root 2 क्या है, मेरा एक irrational number है, तो root 2 जब irrational number है, मेरा, अगर आप ध्यान लगा के कोशिश करो, समझने की कोशिश करो, root 2 मेरा जब irrational number है, ठीक है हाँ, तो इसका एक value होता है, root 2 का आप देखोगे न, इसका क्या होता है, दोस्तों, एक value होता है, तो root 2 का एक value होता है, जो कि मैं आपको लिखके बता दूँ, यहाँ पे, जो कि है, 1.4142, ठीक है, 1356, मतलब यह खतब नहीं हो रहा है कभी, तो मेरा मैं क्या बात करने की को पुशिश कर रहा हो, यानि कि यह जो root 2 जो में लिखा हो, यह जो root 2 आपको दिख रहा है, यह root 2 का एक value है, 1.412, 41421356, ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज़ आप ध्यान दोगे, अगर, कि point के बाद जो number से, वो repeat हो रहे हैं क्या, नहीं हो रहे है, point के बाद जो number से, 41421356 यह क्या हो रहे है, repeat नहीं हो रहे है, तो अगर कोई number repeat नहीं होगा, तो मैं क्या बोलूँगा कि वो एक rational है, कि irrational है, obviously irrational है, because हमने एक चीज़ पढ़ा, कि यहाँ पे, या तो वो p upon q के form में होना चीए, तो root 2 को में p upon q के form में लिख नहीं सकता, correct है, we can't write it at, and दूसरा चीज numbers repeat नहीं हो रहे, इसमें numbers repeat नहीं हो रहे, that's why यह एक irrational number है, ठीक है, एक और example से समझा जाओ, let's suppose, one more example I am taking, ठीक है, चलो मैं एक example लेता हूँ, let's suppose यह है, 4.35 bar, 4.35 bar, अब इसको मैं कैसे convert करूँगा, अब सबसे पहले आप देख सकते हो कि 4.3 bar को मैं कैसे लिख सकता हूँ, 4 repeat हो रहा है, यानि कि सिदा-सिदा मैं क्या बोल सकता हूँ, कि यह एक rational number है, यहाँ पे भी अगर मैं आप देखूँ, root 3 का example ले लो, root 3 भी आप जानते हो, ठीक है, और इसके आगे वाले lecture में आपको पूरा conversion भी पता चलेगा, ठीक है, root 3 का अगर जो मैं value की बात करूँ, व कोई भी एक number pattern में repeat नहीं हो रहा है, इसका मतलब यह जो number रहेगा, वो क्या रहेगा, irrational number रहेगा, तो ऐसे ही देखोगे, तो there are so many examples, there are so many examples जिसमें आप पता लगा सकते हो, कि कौन सा rational number है, कौन सा irrational number है, दो ही method आपको ध्यान में रखना है, कि कोई भी number आपको दीखे, तो condition भी ध्यान में रखना, नीचे वाला 0 नहीं होना चाहिए, तो अगर ऐसा है, तो वो एक rational number है, लेकिन अगर कुछ ऐसा number है, जिसको हम लोग point में निकालने के बाद हमें देखना पड़ता है, कि कोई भी number repeat नहीं हो रहा है, तो that is simply but the irrational number, और वो P upon Q के form में भी नहीं होता है clear है, तो उमीद करता हूँ कि आपको यह चीज बहुत ही अच्छे से समझ में आ गए होगी, इससे एक चीज और हम लोग क्या बता सकते हैं, जितने भी real number होते हैं, all the real numbers, क्योंकि चाप्टर का नाम क्या है real numbers है, तो हम लोग एक चीज क्या बोल सकते हैं, all the real numbers are not rational number और not irrational number, ह जितने भी real numbers होते हैं, वो rational number नहीं हो सकते हैं, क्योंकि जरूरी नहीं है, कि हर चीज आप जो इस पे बनाओ, real number यानि कि आप number line पे बना लो, ठीक है, number line वाला जो हम लोग देखेंगे, next lecture में देखेंगे, वो सा हम लोग को बताना रहेगा, show करना रहेगा कि कोई एक irrational number को हम लोग number line पे कैसे दिखा सकते हैं, यह सभी चीज आपको अगले lecture में देखने मिलेगा, ठीक है न, पूरा हमने अच्छे से बनाया होगा, आपके लिए, tension बिल्कुल नहीं देना है, ठीक है, आज का lecture छोटा ही था, यहाँ पे समाब भी हो जाया, almost हमारा जो lecture है, यहाँ प तो यह जो number होता है, यह अगर आपको कोई पूछेगा कि बताओ कि यह root 5 क्या है, आपको कोई पूछेगा कि यह root 5 क्या है, बताओ, तो आप क्या बोलोगे, rational है की rational है, obviously irrational है, क्योंकि इसमें number आप देखो, repeat, नहीं हो रहा है, P by Q के form में भी नहीं है, यानि कि यह irrational number है, और 22.7 यूज करते हैं, लेकिन exactly इसका एक value होता है, जो कि मैं आपको लिखना चाहूँगा, बहुत बड़ा value होता है, 3.1415265 और ऐसे करते-करते हैं यह खतम ही नहीं होता है, यह जो पाय का value है, 3.14152652, ऐसा-ईसा-ईसे करते जाओगे, खतम ही नहीं हो रहा है, और यहाँ प करता हूँ कि यार, यह चीज भी आपको बहुत ही easily समझ में आ गया होगा, बहुत ही छोटा सा आज का lecture था, बहुत ही interesting था, क्योंकि यह चीज शायद बहुत कम लोग जानते होगे, कि एक rational और rational number को कैसे हम लोग categorize कर सकते हैं, और आपके सामने कोई number अगर रग दिया जाए जो ऐसे type के numbers होते हैं, उसको कैसे हम लोग number line में, जो line होता है, number line आपको पता, graph or line, उस पे कैसे represent कर सकते हैं, उसका क्या तरीका होता है, यह हम लोग explain करेंगे next lecture में, ठीक है, तो बस आज के लिए तना यह वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों, प्लीज हमें comment करके बता मिलती रहेगी, ठीक है friends, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, यह वीडियो देखने के लिए, thank you and goodbye.